नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। सो स्टार्ट करते हैं। प्रॉबेबली आज का दिन तो बहुत अच्छा गया था और निफ्टी अपने एग्जैक्ट उस लेवल तक पहुंच चुका है जिसके बारे में हम लोगों ने बात करी थी 13,750 का। यस, सो पॉसिबल मैं कल एक गैप अप के साथ एक हेवी करेक्शन भी एक्सपेक्ट कर सकता हूं, या एग्जैक्ट इसी लेवल पे ओपन होके एक करेक्शन आ सकती है। करेक्शन इन द सेंस कल एक मार्केट गिर सकती है बिकॉज अपने एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे जाके वो नीचे आ रहा है। मैं आप लोगों को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाऊंगा एंड मंथली के टाइम फ्रेम पे भी आप लोगों को लेकर जाके दिखाऊंगा, ठीक है। सो कल स्टॉक्स की बात करते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा कि कल कम क्वांटिटीज पे ट्रेड करिएगा, ठीक है। बाय के सेटअप्स हमारे पास बहुत हैं, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि कम क्वांटिटीज पे ही ट्रेड करिएगा, ठीक है। यस, सो सबसे पहला स्टॉक जो आप लोगों के लिए लेकर आए गए हैं वो है टीसीएस। टीसीएस बाय करने की मैं सलाह दे रहा हूं। आप देख सकते हैं एक शार्प अप मूव आई। शार्प अप मूव आने के बाद आप देख सकते हैं कि एक राउंडिंग बॉटम एंड एक कप, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं एक कप एंड हैंडल का फॉर्मेशन हमें देखने को मिला है, ठीक है। एक कप एंड हैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिला है एंड इसका ब्रेकआउट ये दे सकता है। राइट नाउ ये स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है वो ट्रेड कर रहा है 2838 पे। हम बाय कर सकते हैं 2842 के ऊपर, ठीक है। 2842 के ऊपर हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें, सो नेक्स्ट स्टॉक जो प्रॉबेबली आता है which is S B I life. इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखी है, 3-4 मिनट की ही है। अगर आपको देखना हो तो आप वहां पर जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। यस, ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक है, जस्ट वेट अ सेकेंड, शायद ये स्टॉक नहीं है। Let me frame, S B I life यही है बट पर्टिकुलर ये चार्ट नहीं था। Just wait a second. Yes, इसको अभी छोड़ते हैं, नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। उसकी एनालिसिस मैं भी आपको थोड़ी देर में करके बताता हूँ, ठीक है। Cadila health care is our next stock, ठीक है। आप यहां देख सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक ने क्या करा है। अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं, देखिएगा ये वाले पर्टिकुलर स्टॉक ने एक शार्प अप मूव दी। शार्प अप मूव देने के बाद देखिए यहां पर एक कंसोलिडेट कर रहा है, देख रहे हैं ये कंसोलिडेट कर रहा है। एंड जो ब्रेकआउट कैंडल थी, आप इस बात को देखिएगा, मैं एक लाइन आपके लिए बनाना चाहता हूं, बहुत ईजी हो जाएगा आपको, ठीक है। देखिएगा ये वाली लाइन को फॉलो करिए, इस लाइन के ऊपर हम लोगों ने एक बार भी क्लोजिंग देखने को नहीं मिली थी एंड ये लाइन थी जो एक शार्प अपमूव का हाई था। ध्यान से समझिएगा, एक शार्प अपमूव का हाई था ये एंड उसके बाद एक विक हाई क्लोज नीचे हुआ, एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल, उसके बाद सारी विक ऊपर गई है बट क्लोजिंग देखने को नहीं मिली थी। आज के trading सेशन के अंदर हमें इस पे क्लोजिंग देखने को मिल गई है इसके ऊपर, तो यहां पर yes we can definitely go for a buy. 475 की इसकी क्लोजिंग है, हम एग्जैक्ट इसी लेवल पे बाय बना सकते हैं, या अगर ये कल डिप देता है 472, 471 के आसपास तक का, तो भी हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो दो स्टॉक्स बता दिए गए हैं, दो स्टॉक्स। अब थर्ड की बात करते हैं which is PGHL। या सो थर्ड स्टॉक की बात करते हैं जो है PGHL, PGHL Procter and Gamble. इस पर्टिकुलर स्टॉक पे भी आप देख सकते हैं सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन है, एक शार्प अपमूव, उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, एक राउंडिंग बॉटम एंड इसके ऊपर जाके ये क्लोज देने में कामयाब हुआ है। ठीक है, तो यस इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी हम लोग बाय करके चलते हैं। अगर कल ये ब्रेकआउट देने की कोशिश करता है तो बहुत अच्छे लेवल्स हमें इस पे प्रोवाइड हो सकते हैं। सो डेफिनेटली इसको भी अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड आप कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं। Next stock is Alkem lab. Alkem lab को देखते हैं, या इसका मैं थोड़ा सा जूम आउट कर दूंगा। यस, आप यहां देख सकते हैं एल्कम लैब हमें क्या दिखा रहा था। ये वाली जो ब्लू कलर की लाइन है ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम करती थी। इसके ऊपर ये जब भी रुकती थी तो हायर साइड पे हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल जाता था। इधर भी एक रेजिस्टेंस था, जब इसने रेजिस्टेंस को ब्रोक करा, ब्रेक करने के बाद हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहां पर ये ना एक रेंज के अंदर बन चुका है। इस रेंज का ब्रेकआउट आ जाएगा, प्रोबेबली चांसेस आर हाई कि ये कल एक ब्रेकआउट दे सकती है, क्योंकि नीचे एक इसने एक इंडिसाइसिव कैंडल बनाने के बाद आज स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ क्लोजिंग करी है। तो राइट नाउ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 2937 पे, आप एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं 2941 के ऊपर। ठीक है, ये भी प्रॉब्ली कल अच्छे लेवल्स हम लोगों को प्रोवाइड करवा सकता है। लास्ट स्टॉक की बात करते हैं विच इज SBI। इसका मैं आप लोगों को chart, sorry it's SBI card, या now I understand SBI card है, इसकी एनालिसिस मैंने कर रखी थी। यस, ये वाला स्टॉक अगर आप देखेंगे तो इस वाले स्टॉक पे अगर मैं आप लोगों को और इजी वे में बताऊं, देखिए ये रेजिस्टेंस था, ठीक है, ये ब्रेक हुआ, ये इसके लिए सपोर्ट बन गया, देख सकते हैं ये सपोर्ट बन गया। सपोर्ट ब्रेक होने के बाद एक शार्प अपमूव आई है, एक जिगजैग फॉर्मेशन में एक शार्प अपमूव आई है। अपने प्रीवियस जो इसका लो था उसको ब्रेक नहीं करा, अपने हाई को ब्रेक करके ऊपर चला गया, दोबारा नीचे आया। यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर एक ट्रेंड लाइन भी अगर मैं बनाता हूं तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल ऑफ एक पैटर्न बन रहा है जिसका ये ब्रेकआउट कल दे सकता है। चांसेस आर हाई कि ये 850 से लेके 860 तक भी जा सकता है, और अगर इसको ब्रेक करता है तो प्रॉबेबली 900 तक के लेवल्स भी हमें इसमें देखने को मिल सकते हैं। तो ये एक चार्ट ऑफ द वीक है, आप अगर वीडियो देखना चाहें तो वहां पर जाके भी देख सकते हैं।
ठीक है, तो मैं अब कोशिश क्या कर रहा हूँ कि मैं आप लोगों के लिए कुछ स्टॉक्स लेकर आते रहूँ, दिन में दो वीडियोस बनाऊँ, एक दोपहर के टाइम पे, एक रात जो मैं नौ बजे अपलोड करता हूँ ये वाली वीडियो, ठीक है, कि दो वीडियोस पे आपको मैं एक स्टॉक वीडियो में आप लोगों को बताऊं कि कौन से स्टॉक्स बाय करने लायक हैं, मतलब आपके खुद की analysis. So what you do guys, आप इस कमेंट पे मुझे अपने स्टॉक्स बताइए कि किस किस स्टॉक्स की एनालिसिस आप लोग चाहते हैं, मैं उसमें से जिसमें सबसे ज़्यादा लाइक होंगे, जिस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा, उसकी एनालिसिस मैं कल करूंगा। ठीक है, तो हम ये स्टार्ट करते हैं एंड रात को जो हम लोग साढ़े नौ बजे मिलते हैं वो ये वाली वीडियो के साथ मिलते हैं। सो डेफिनेटली, ठीक है, बात करें निफ्टी बैंक निफ्टी की, सो निफ्टी दिखा देता हूं मैं आप लोगों को एक बार। यस, सो निफ्टी का मैं मंथली चार्ट ओपन कर रहा हूं एंड मंथली चार्ट्स पे आप देख सकते हैं क्लियरली आपको शो करेगा। ये देखिएगा, इस चीज़ को देखिएगा, ये हम लोगों ने एक फिबोनाची एक्सटेंशन ड्रॉ करा था। फिबोनाची एक्सटेंशन मैं दोबारा बता देता हूं किस लिए ड्रॉ करा जाता है। जब एक लाइफ टाइम हाई ब्रेक होता है, सो व्हाट we do, हमें नहीं पता होता कि आगे के टारगेट्स क्या हैं, क्योंकि जब लाइफ टाइम हाई ब्रेक हुआ है तो नए टारगेट्स ओपन हो जाते हैं जो हमें नहीं पता होता। सो, उन टारगेट्स को फाइंड करने के लिए there is a tool called Fibonacci extension. तो हम लोग फिबोनाची एक्सटेंशन को यूज करते हैं, जो टॉप, जो लाइफ टाइम हाई है वो टॉप एंड जो बॉटम है उसका फिबोनाची एक्सटेंशन लेते हैं, जो हमें बताता है पॉसिबल रिवर्सल्स। पॉसिबल रिवर्सल्स तीन बताता है ये, विच इज 1.272, 1.414 एंड 1.618। सो आज इसका जो 1.272 था उसका जो लेवल था विच इज 13,750 या 55 का, एग्जैक्ट उसको टेस्ट करा एंड उसके नीचे जाके इसने क्लोजिंग दे दिया। तो यस, कल चांसेस आर हाई कि इस रेजिस्टेंस से एक बार ये नीचे आ सकता है। ठीक है, अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि आज 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे क्या हुआ, ठीक है, यस, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप देखिएगा कि एग्जैक्ट ये पर्टिकुलर स्टॉक इंडेक्स, सॉरी इस लाइन पे, ये वाली लाइन हमारी 1.212 वाली लाइन है, ठीक है, वहां पर गया, जैसे ही उस पर क्लोजिंग दी एक शार्प हमें फॉल देखने को मिला 15 मिनट की अगली कैंडल पे, और उसके नीचे ही जाके इसने क्लोज दिया है। सो, अगर ये इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है, विच लेवल इज दिस, अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूं, ठीक है, अगर ये 13,720 को ब्रेक करता है, विच इज 30,720, ये वाला जो लाइन है इस लेवल को ब्रेक करता है, तो हम लोग एक शार्प एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि एक फॉल अच्छा ज़्यादा आएगा, बट एक करेक्शन आ सकता है, मतलब 50 और 70 पॉइंट का एक फॉल आ सकता है। सो निफ्टी पे कल बाय के लिए बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा, you have to go for a sell. ठीक है, अगर बाय अपॉर्चुनिटी आपको लेकर चलनी है, बाय चांस ये यहाँ नहीं रुकता है, मैंने आप लोगों को 3 लेवल्स बताए, एक तो 1.212, एक 1.414, ठीक है, यहाँ पर अगर ये नहीं रुकता और अगर ये इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर 15 मिनट की दो कैंडल क्लोज कर जाता है तो आप लोग बाई भी इनिशिएट कर सकते हैं, जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा विच इज 4.414, ठीक है। तो ये तीन पॉसिबल रिवर्सल्स हैं, हो सकता है कि यहाँ पॉज ना ले, अगले वाले में पॉज ले, तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखकर करनी होंगी, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी एक बार आप लोगों को मैं दिखा देता हूं। या बैंक निफ्टी ने क्या करा, मैंने आप लोगों को बताया था प्रीवियस सेशन पे भी कि बैंक निफ्टी इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर क्लोज नहीं कर रहा है। जैसे इसके ऊपर ये गया 30,800 के ऊपर ये जैसे गया, उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, ये 30,900 तक भी चला गया था। बट प्रीवियस साइड पे अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, ये देखिएगा ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी लाइन, तो एग्जैक्ट डबल टॉप बना के वो स्टॉक वहां से नीचे आ गया। अब ये देख सकते हैं ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, जब इसने ब्रोक करा तो वो उसके लिए सपोर्ट बन गया, ठीक है। ये it's called demand and supply, कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस में कन्वर्ट होता है और कैसे रेजिस्टेंस सपोर्ट में कन्वर्ट होता है। तो जब ये लेवल ब्रेक होगा, which level is this, 30,800, जैसे ही 30,800 के नीचे एक रेड कैंडल बना देता है, we can go for a short. हमारा जो टारगेट होगा 30,690 या 680 तक का होगा, जो कि ये ब्लैक कलर की लाइन है, ठीक है। जब तक इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज नहीं करती, we don't go for a buy in Bank Nifty, और निफ्टी के अंदर भी बाय नहीं। मैं सोच रहा हूं कि कल हम एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी लेकर चले, ठीक है। सो ये पांच स्टॉक्स थे एंड निफ्टी बैंक निफ्टी का सिनेरियो था। Hope you all like it. कल अगर आप लोग ट्रेड करें तो आप मुझे बता सकते हैं, एंड कमेंट के नीचे आप मुझे अपने प्लीज स्टॉक्स बताइएगा जिस पर्टिकुलर स्टॉक पे सबसे ज्यादा लाइक होंगे। I will definitely make that video for you, ठीक है। बाय बाय गाइस। गाइस एक इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए बताना चाहूंगा मैं कि हम लोग जनवरी से अपना एक कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं which is a 3 months mentorship program. And इस 3 मंथ्स mentorship program में हम लोग आप लोगों को सारी चीज़ें ए टू जेड चीज़ें कवर करवा रहे हैं। प्लस आप लोगों को लाइव मार्केट पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाई जाएगी, अ, 1.5 मंथ्स तक। या लाइव मार्केट पे ट्रेनिंग होगी आप लोगों के साथ, जैसे आप लोगों को 1.5 महीना पढ़ा दिया जाएगा, पढ़ाने के बाद आप लोगों को 1.5 महीना ट्रेनिंग दी जाएगी, and after 3 months you become an independent trader, you don't need anyone after that. और मैं पूरी कोशिश करूंगा मेरे को जितना आता है एग्जैक्ट उतना ही आप लोगों को पढ़ा दिया जाए, ठीक है, कि आप मेरे बराबर तक आ पाओ। सो गाइज मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो पे। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे एक फॉर्म का लिंक है, आप उसको साइन कर सकते हैं, अपना बस कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाल सकते हैं, we will contact you. Bye bye guys.